इस वीडियो में आप देख रहे हैं कुछ क्वेस्टन दिये हुए है कि जो हमारा नंबर है 25 66 55 22 12 35 ऐसे कुछ तो यह तू डिजित नंबर है अब तू डिजित नंबर में अगर हम लेफ्ट साइड से काउंट करें तो लेफ्ट का नंबर हमारा क्या है 265 21resse और यह कुछ नंबर से हमें से कंड आंक कि इसनिमबर के लेफ्ट साइड का हत जितना भी नंबर है उसका काउनट हमारा यहां पर आना चाहिए सं है ठीक है और जो right का है है हमारा यहां न चाले है इस को यह atm यहां और अब ही हाएक तो हमने यहां पे मेनुल क्योद दो तरीका है एक तो हमने यहां पर नहीं में नंबर नपर अल्रिक curso up चलते हैं आप देखो यहाँ पर सेम मैंने यहाँ पर दे रखा है वोilah अभी सबसे पहला हमारा क्या है यहां पर हमें इसके लफ़ वाले नंबर को फाइन करने के लिए हम यहां पर लगाएंगा लाफट का फॉर्मूला चाँ है नेध फोर्मूल आंए मेंशन क्या टैक्सट यह है और हैँ और यहां पर लफ्न साइड से वन डिजिट मिलत आधी यह ऑन डिज छुर थे मिलह के चाहिए अभी यह वन मिला है सेम कांद हम अगर राइट से करते हैं और हम यहां पर संभ प्लाई किया था तो यह क्या है text में हो गया क्योंकि left is text formula है तो left से पहले हम यहां पर क्या करेंगे value लगा देंगे means इस formula को अगर value में convert कर दूँ और यहां पर एंटर किया तो देखे हैं यहां पर हमारा two आ गया तो अभी आप देखो यहां पर इस चीज को मैं यहां से यहां तक ड्रैग कर देता हूं तो अभी हमारे जो सम में टोटल 19 है सेम हम यहां पर काम करेंगे इक्वल्ट वैल्यू एंडर राइट टेक्स्ट इस वन टेक्स हमारा क्या राइट से वन यंपर प्रेशिए अभी हमारा यह यह जून नंबर है यह टेक्ट में यह गयूम है अब हम यहां पर इसको सम कर सकते हैं एक्वल्ट आप शॉं और देंग 25 साथ चाहिए है सेम का में प्रोडक्ट करना है तो अब बबिन गाल सब कि कि मैं कि लिए नंबर कर लिया रेंज और प्रेस किया एंटर सेम हम यहां पर एसे रग कर दिया में अब यह जो हमने इतना time हमें लगा है इतना step लगा इससे अच्छा है कि यहां पर हम कुछ formula mention करते हैं जैसे अभी आप देखिए जब हम यह पर sum करते हैं हमें sum कहां से चाहिए था left से चाहिए था ना so left का formula अपने apply किया and then text हमारा क्या है तो text में हमने पूरा range ले लिया right text में हमने range लिया और text में range से उसमें हमें left side का number चाहिए so left से हमने one type किया अब क्योंकि यह एक array का formula हो गया यह array हो गया ना so array के condition में हमें क्या करना होता है control shift enter पर जब हम control shift के साथ enter करेंगे तो answer क्या रहा हमारा जीरो आ रहा है तो जीरो answer ना आए इसके लिए हमें क्या करना है left से पहले हमें quotes लगा देना है quotes means to double negative sign और प्रेस करना है control shift enter अभी आप देखिए हमारा answer बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है as it is जितना हमारे हाँ पर 19 ना रहा था वह ही यहां पर आ रहा है सेम काम हमें सम करना राइट से तो सम का formula apply करेंगे देन quotes और राइट टेक्ष्ट में हमने range ले लिया और राइट से हमें one digit चाहिए था और प्रेस किया control shift enter ओके वैसे ही हमें product अगर जानना है तो product करेंगे प्रोडक्ट अप्लाई किया हमने नंबर हमारा क्या है नंबर के जगा फिर हमने यहां से लेफ्ट ले लिया क्योंकि मुझे लेफ्ट से नंबर चाहिए सो लेफ्ट टेक्स्ट हमारा यह है कॉमा one और control shift enter ओके यहां पर भी हम करते हैं product निकालते हैं हम इसके find करते हैं और राइट राइट में टेक्स्ट हमारा यह पूरा का पूरा रेंज और नंबर आप कारेक्टर के तने one और और control shift एंटर तो गाइस मुझे लगता है कि आपको समझ में आया होगा तो अगर समझ में आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और SNN वीडियो आपको मिलते रहेंगे इसमें ओके गाइस मैंनी मैंनी थैंक्स चुआ है यदियो ऊपको मिलते आपको मिलते ऑनी मैंनी मुझे लेएस